नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों, mahabharat का ही प्रसंग आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं। mahabharat में आप ये देखिए कि उस समय पर हमारा भारतवर्ष कितना विस्तृत था, पूरा एशिया इसके अंदर, पूरा एशिया तक हमारा भारत था, जिसके अंदर आज तो उनके सबके पृथक पृथक जो है विभाग हो गए, अलग-अलग देश बन गए। लेकिन यहाँ इस mahabharat के अंदर, mahabharat जो वेदव्यास जी की द्वारा रचित है, उसके अंदर वर्णन आता है कि mahabharat में कितने लोगों ने अपने प्राण गंवाए। तो उसके अंदर अगर मैं कहूँगा तो आप विश्वास नहीं करोगे। mahabharat में लिखा हुआ है एक अरब सतहत्तर करोड़ एक लाख और पच्चीस हजार, ये वो लोग हैं जिनका नाम रजिस्टर था, और जो बिना रजिस्टर चपेट में आकर के या वैसे जो है किसी भी कारण से युद्ध में मारे गए, उनकी संख्या का पता नहीं है। यानी आज हमारे भारतवर्ष की इतनी जनसंख्या भी नहीं है जितने लोगों ने वहां पर प्राण गंवाए। अब प्रश्न ये आता है कि इतने लोगों ने प्राण गंवा दिए तो बाद में फिर बचा कौन? देखिए, धृतराष्ट्र युद्ध करने गए नहीं, विदुर ने युद्ध से बहिष्कार कर लिया था कि मैं युद्ध में नहीं जाऊंगा। इसके अलावा जितने भी लोग थे, सौ कौरव थे, सौ के सौ समाप्त हो गए, कर्ण समाप्त हो गए और bhishma पितामह समाप्त हो गए। इसके अलावा बहुतों ने वहां पर अपना प्राण गंवाया, वहां पर कोई भी नहीं बच पाया। यहां तक कि द्रौपदी के पांच पुत्र थे, वो भी युद्ध के अंत में जब समाप्त हो गया युद्ध, उसके बाद रात्रि में सोते हुए पांच पुत्रों को अश्वत्थामा ने आकर के मारा था। तो कहने का अभिप्राय यह है कि mahabharat के अंदर कुछ ही लोग बच पाए, उसमें पांचों पांडव बचे, द्रौपदी बची, कुंती ये युद्ध में गई ही नहीं, इसलिए बचना ही था। लेकिन इसके साथ-साथ सबके पश्चात जो बचे उनका नाम मैं आपको गिनाता हूं। अश्वत्थामा, कृपाचार्य, कृतवर्मा, ये तीन कौरव पक्ष से बचे और पांडव पक्ष से सारे के सारे ही वहां पर जो है बचे रहे। इनका पूरा वंश ही समाप्त हो गया था। लेकिन अंत में जो अभिमन्यु की पत्नी थी वो गर्भवती थी और उसी के जो पुत्र हुआ उसका नाम परीक्षित हुआ और उसी से आगे उनका वंश चला। तो ये जानकारी मैंने आपको mahabharat के माध्यम से दी है। और भी जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको अलग से अलग जानकारी आपको प्राप्त हो सके। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.